ओम नमो भगवते वाशु देवाए नमस्कार प्रियभक्तो एक पार धर्माद युदिष्ठेल भगवान श्री क्रेश्न को कहते हैं भगवान मैं आपको नमस्कार करता हूँ आपने चैतर मास के सुकल पक्ष की एक अदसी अर्थात कामदा एक अदसी के वारे में विष्दार पूपक बतलाया अब किरपया करके वैसाथ क्रेश्न एक अदसी का क्या नाम है इसकी क्या विजी है और क्या इसकी महिमा है क्या महत्व है कृप्या करके यह भी मुझे बतलाएं भागवान श्री क्रेश्ण ने कहा हे राजेस्वर वे साथ मास के क्रेश्ण पक्ष की एक अदसी को वरुतिनी एक अदसी के नाम से जाना जाता है यह सौभाग्य देने वाली सब पापों को नश्ट करने वाली और अंत में मुख्च देनी वाली है इसकी महात्म कता अभी सुनाता हूँ प्राचीन काल में नर्मदा नदी के तक पर मांध हता नामक राजा राज करते थे वह अत्यंत दान सीन तक तपस्वी थे एक दिन जब रहे जंगल में तपश्य कर रहे थे तब ही ने जाने कहा से एक जंगली भालू आया और राजा का पेर चबाने लगा राजा पूर हुवद अपनी तपश्या में लीन रहे कुछ देर बाद पेर चबाते चबाते भालू राजा को गसीट कर जंगल के पास ले गया राजा बहुत गवराया मगर तापस धर्म अनुकूल उसने क्रोध और हिंसा ने करके भगवान विश्णू से प्रारतने की करून भाव से भगवान विश्णू को पुकारा उसकी पुकार सुनकर भगवान श्री हरी विश्णू प्रकटूए और उन्होंने चक्र से भालू को मारडा ला राजा का पेर भालू पहले ही खा चुका था इस से राजा बहुत ही सोका कुल हुए उनहें दुखी देख कर भगवान श्री हरी विश्णू बोले हे वत्स सोक मत करो तुम मत्रा जाओ और वरुतनी एकरदसी का व्रत रख कर मेरी वराह अवतार मूर्ति की पूजा करो और स्कता का श्रवन करो उसके प्रभाव से उन्हें सुद्रड अंगो वाले हो जाओगे इस भालू ने तुम्हें जो काटा है यहे तुमारे पूर्व जन्म का अपराद था भगवान की आग्या मान कर राजा मांधाता ने मत्रा जाकर श्रद्धा पूर्वत वरुतनी एकरदसी का वगत किया इसके प्रभाव से राजा सेक्र ही पुने सुंदर और संपून अंगो वाला हो गया इसी एक अदसी के प्रभाव से राजा मांधाता श्रद्ध वए थे जो भी व्यक्ति भैसे पीडत है और दुक दरिदरता है उसके जीवन में उसे वरुतनी एक अदसी का वगत रगत कर भगवान श्रीहरी विष्णू का इश्मराइं करना चाहिए और इस वरुत की कता का श्रवन करना चाहिए इस वरुत को करने से समस्त पापां का नास होकर मोग्च की प्राप्ति होती है इस तरह से भगवान श्रीप्रश्म ने युदिष्ठर को वरुतनी एक अदसी वरु कथा और महिमा की बारे में पतलाया था सभी भक्तगान श्रद्धा पूरवक इस व्रत की कथा का श्रवन करें कथा के श्रवन मात्र से सभी पापों से मुट्थी मिलती है ऐसा माना जाता है आज़ा करती हैं सभी भक्तगानों को ये कथा पसंद आई होगी यदि आपको ये श्रद्धा रखते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब करना भक्ति योग चैनल भक्ति और श्रद्धा से सम्मधित कथाएं वीडियो के लिए ही बनाया हुआ है आसा करती हूं आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे धन्यवार ओ ओम नमो भगवती वाशुति वाई